social media को ईजाद इसलिए किया गया था कि लोग दूर दराज बैठे अपने दोस्तों, रिश्तेदारों से बातचीत कर लें और वो भी कम समय में। पर कहते हैं ना कि हर चीज़ के कई फायदे होते हैं तो कई नुकसान भी होते हैं। तो इंटरनेट के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जिस तरह लोगों ने इसे अपने सहूलियत के रूप में इस्तेमाल किया, वहीं अपराधियों ने इसे अपना वर्चस्व बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया। क्योंकि इंटरनेट को कहीं से भी चलाया जा सकता है तो इसे कोई भी चला सकता है। इसी का सीधा फायदा उठाया राजस्थान के कई कुख्यात बदमाशों ने अपना डर फैलाने के लिए। जेल की सलाखें भी इंटरनेट को नहीं रोक पाई। जेल में बंद होने के बावजूद भी इन अपराधियों के हौसले इतने मजबूत थे कि इन्होंने अपनी बंदिशों में भी इंटरनेट के जरिए, social media के जरिए अपने अस्तित्व का एहसास लोगों को करा ही दिया। फिर चाहे वो लोगों को धमकाने का काम हो या अपनी प्रोफाइल पर हर रोज नए स्टेटस डालने का काम हो। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं राजस्थान Samvad और मैं हूं आपके साथ चेतना। अब चाहे बात की जाए Anand Pal Singh, Raju Thehat या फिर Lorence Bishnoi की, ये तीन नाम राजस्थान के वो नाम हैं जिन्हें सुनते ही अच्छे अच्छे लोगों के पसीने छूट जाते हैं। हाँ, हालांकि अब Anand Pal Singh इस दुनिया में नहीं है, पर अभी भी वो इंटरनेट पर जिंदा है और कई बार उनके social media account पर कई चीजें अपडेट होती रहती हैं। आज का जमाना वैसे भी डिजिटल है। अगर आप एक बात को कई लोगों तक एक बारी में पहुंचाना चाहते हैं तो उसे social media पर डाल दो, वो अपने आप पहुंच जाएगी। ये बात शायद इन गैंग और गैंगस्टर के भी समझ आ चुकी है कि अगर जेल में रहकर भी बाहर आजाद घूमना है तो social media पर जिंदा रहना बहुत जरूरी है। आपको सुनकर आश्चर्य होगा, पर इन गैंगस्टर्स के भी हजारों लाखों फैंस हैं जो इन्हें किसी हीरो से कम नहीं समझते और ये गैंगस्टर्स भी इस चीज को बिल्कुल कम नहीं होने देते। तभी तो आए दिन अपनी social media account के जरिए लोगों तक या जिस तक भी ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं पहुंचा भी देते हैं। इसका एक जीता जागता एग्जाम्पल है Anand Pal Singh, जिसके ना जाने कितने पेज हैं और वो समय-समय पर अपडेट्स भी होते रहते हैं। पहला Anand Pal Singh यूथ ब्रिगेड, दूसरा Anand Pal Singh फेसबुक, तीसरा Anand Pal Singh डीडवाना, चौथा पेज है Anand Pal Singh अकाउंट। ये तो सिर्फ और सिर्फ गैंगस्टर्स भी इस चीज को बिल्कुल कम नहीं होने देते, तभी तो आए दिन अपने social media account के जरिए लोगों तक या जिस तक भी ये मैसेज पहुंचाना चाहते हैं अपना मैसेज पहुंचा देते हैं।
ये तो सिर्फ Anand Pal Singh के बारे में कुछ जानकारी थी। अभी तो लिस्ट और भी लंबी है, जिसमें राजस्थान के बड़े से बड़े और छोटे से छोटे बदमाश का नाम शामिल है। अभी हाल ही में rajasthan police के पकड़ में आए papla gurjar भी पकड़ में आने से पहले social media पर काफी एक्टिव रहता था और आगे क्या करना है, किसको अपना अगला निशाना बनाना है, वो भी एक मैसेज के जरिए शेयर कर दिया करता था। हालांकि अभी तक पुलिस इस तफ्तीश में जुटी है कि इसके पीछे कौन है या वो कौन से लोग हैं जो इन सभी के social media account चला रहे हैं। तो ये थी राजस्थान Samvad की एक खास रिपोर्ट। कैसे लगी आपको ये रिपोर्ट, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और साथ ही ऐसी रोचक जानकारियों के लिए देखना ना भूलें हमारा चैनल राजस्थान Samvad. मैं कहती हूँ कि घर में नया फर्नीचर लगा लो और वो मोबाइल देखते रहते हैं। मैं कहती हूँ कि मुझे नई ज्वेलरी दिला दो और वो फिर भी मोबाइल देखते रहते हैं। फिर मैं कहती हूँ बच्चों को नए टॉयज़ तो दिला दो और वो फिर भी मोबाइल ही देखते रहते हैं। इसके बाद जब मैं उनको मोबाइल देखने के लिए टोकती हूँ तो पता चलता है कि वो जो मोबाइल देख रहे थे ना, उसमें वो दरअसल फर्नीचर, ज्वेलरी और टॉयज़ लेने के लिए गूगल पर सर्च कर रहे थे। जाहिर सी बात है, ये केवल हमारे साथ तो नहीं हो रहा। सोच कर देखिए तो अधिकतर लोग कुछ भी लेने से पहले गूगल ज़रूर चेक करते हैं और गूगल पर इन सारी चीज़ों के वीडियोस को देखकर वो अपनी शॉपिंग डिसाइड करते हैं। सिर्फ यही नहीं, गूगल भी वीडियोस से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, क्योंकि अगर आपकी वेबसाइट पर वीडियो एम्बेड है तो आपकी वेबसाइट खोज ज़्यादा दिखने के चांसेस 53% तक बढ़ जाते हैं। कस्टमर्स पर हुए सर्वे के मुताबिक ये पता चला है कि 74% बायर आपकी एक्सप्लेनर वीडियो देखकर आपके प्रोडक्ट्स में इंटरेस्टेड होते हैं और वीडियो देखने के बाद एक सफल कस्टमर में बदल जाते हैं। तो फिर अब इंतजार कैसा, अपने बिजनेस को लाइए वीडियो प्लेटफॉर्म पर और बढ़ाइए अपने sales. For all types of digital video marketing, Mishi Media Solutions is a one-stop solution where you fulfill all of your needs of digital video marketing. Mishi Media Solutions is creating your digital presence at affordable prices. For more details, call 9549700549 or mail mishimediasolutions at the gmail dot com.